हाय किड्स, आज हम करेंगे हमारा chapter 4.6 papa Panov special Christmas. Papa Panov का special Christmas. It was Christmas Eve and although it was still afternoon, lights had begun to appear in the shops and houses of the little Russian village, for the short winter day was nearly over. तो ये क्रिसमस की पूर्व संध्या थी, यानी क्रिसमस के एक दिन पहले का दिन था और हालांकि अभी भी दोपहर थी। छोटे रूसी गांव की दुकानें और घरों में रोशनी दिखाई देने लग गई थी, क्योंकि छोटो छोटा जो सर्दियों का दिन था वो लगभग खत्म हो चुका था। तो ये कहानी कहाँ की है? एक रशिया के गांव की, जहाँ पे जो है सर्दियों का दिन चल रहा है और दिन जल्दी खत्म हो रहा है। Excited children scurried indoors and now only muffled sounds of chatter and laughter escaped from closed shutters. उत्साहित बच्चे जो है घर के अंदर भाग गए। स्करीड यानी अंदर भाग जाना, यानी तेजी से भागना, तो भाग गए थे वो घर के अंदर। उत्साहित क्यों थे? क्योंकि स्कूल की छुट्टियां स्टार्ट हो गई होंगी, क्रिसमस चल रहा है। और अब जो है उनके बंद घरों से जो है केवल बकबक और हंसी की दबी दबी आवाजें आ रही थी। तो खाली उनके बात करने और हंसी की आवाज आ रही थी। Old Papa Panov, the village shoemaker, stepped outside his shop to take one last look around. तो जो गांव के मोची बूढ़े पापा पनव थे, उन्होंने आखिरी बार चारों ओर देखने के लिए अपनी दुकान से वो बाहर निकले। तो वो आखिरी बार बाहर निकले कि दुकान से बाहर देखें क्या हो रहा है। The sounds of happiness, the bright lights and the faint but delicious smells of Christmas cooking reminded him of past Christmas times when his wife had still been alive and his own children little. तो वहां से जो है खुशी की आवाजें, तेज रोशनी और क्रिसमस का खाना पकने की जो हल्की खुशबू आ रही थी, उससे उन्हें जो है पुराने क्रिसमस के दिन याद आ गए जब उनकी बीवी जिंदा थी और उनके बच्चे जो है वो छोटे थे। Now they had gone, अब तो वो जा चुके थे। His usually cheerful face with the little laughter wrinkles behind the round steel spectacles looked sad now. उनका आमतौर पर प्रसन्न चेहरा जो है, जो गोल स्टील के चश्मे के पीछे हल्की हंसी की झुर्रियों के पीछे जो छुपा रहता था, वो आज दुखी लग रहा था। But he went back indoors with a firm step, put up the shutters and set a pot of coffee to heat on the charcoal stove. पर वो जो है घर के अंदर वापस चले गए दृढ़ कदमों के साथ। शटर को उन्होंने लगाया और चारकोल का जो स्टोव था उसके ऊपर उन्होंने कॉफी का एक बर्तन जो है गर्म करने के लिए रख दिया, कॉफी बनाने के लिए। Then with a sigh he settled in his big armchair. फिर जो है वो एक आह भरते हुए जो है अपनी बड़ी सी कुर्सी पे बैठ गए। Papa Panov did not often read. वो अक्सर जो है पढ़ते तो नहीं थे। But tonight he pulled down the big old family Bible and slowly tracing the lines with one forefinger, he read again the Christmas story. पर आज की रात जो है उन्होंने अपनी घर की जो पुरानी बाइबल थी उसे निकाला और धीरे धीरे जो है उंगली रखते हुए एक एक लाइन उन्होंने पढ़ी और वो जो पुरानी क्रिसमस की स्टोरी थी उसे उन्होंने आज दोबारा पढ़ा।
He read how Mary and Joseph, tired by their journey to Bethlehem, found no room for them at the inn, so that, uh, so that Mary's little baby was born in the cowshed. तो उन्होंने पढ़ा कि कैसे मैरी और जोसेफ जो है वो अपनी बेथलेहम की जो यात्रा थी उसमें थक गए थे और उन्हें किसी भी इन, किसी भी सराय, किसी भी होटल में जगह नहीं मिली, कमरा नहीं मिला। तो मैरी को जो है अपने बच्चे का जन्म कहाँ करना पड़ा? एक गौशाला में। ओ डियर, ओ डियर, अरे अरे ये देखो, एक्सक्लेम्ड पापा प्रणव। पापा प्रणव जो है चिल्लाए, if only they had come here, अगर वो यहाँ आ पाते। I would have given them my bed and I could have covered the baby with my patchwork quilt to keep him warm. मैं उन्हें अपना बेड दे देता और मैं बेबी को जो है अपना पैचवर्क वाली रजाई दे देता ताकि वो गर्म रहता, तो मैं उसे उससे ढक देता। He read on about the wise men who had come to see the baby Jesus. तो उन्होंने जो है उन बुद्धिमान व्यक्तियों के बारे में भी पढ़ा जो बेबी जीसस को देखने आए थे। ब्रिंगिंग हिम स्प्लेंडेड गिफ्ट्स, और वो उनके लिए बहुत सारे शानदार उपहार भी लाए थे। पापा पनव फेस फेल, उनका चेहरा जो है उतर गया। I have no gift that I could give him, मेरे पास कोई भी उपहार नहीं है जो मैं उन्हें दे पाता। He thought sadly, उन्होंने दुखी होके सोचा। Then his face brightened, फिर अचानक से उनका चेहरा जो है चमक गया। He put down the Bible, got up and stretched his long arms to the shelf high up in his little room. उन्होंने बाइबल जो है नीचे रख दी, वो खड़े हुए और उन्होंने जो है अपने हाथ ऊपर फैलाए। ऊपर जो शेल्फ थी उनके कमरे में उसकी तरफ उन्होंने अपने हाथ बढ़ाए। He took down a small dusty box and opened it. उन्होंने जो है एक छोटा धूल भरा बक्सा जो है उतारा और उसे खोला। Inside was a perfect pair of tiny leather shoes. उसके अंदर जो है चमड़े के बने हुए जूते थे जो बहुत ही परफेक्ट थे, बहुत ही अच्छे थे। उसके अंदर एक छोटे से लेदर शूज थे। Papa Panav smiled with satisfaction. Papa Panav जो है संतुष्टि के साथ मुस्कुराए। Yes, they were as good as he had remembered, the best shoes he had ever made. हाँ, ये तो उतने ही अच्छे हैं जितना उन्हें याद था कि इतने अच्छे होंगे। सबसे अच्छे जूते जो उन्होंने कभी बनाए थे। I should give him those. मैं उन्हें यही दूंगा। He decided as he gently put them away and sat down again. उन्होंने डिसाइड किया कि मैं बेबी जीसस को यही जूते दूंगा और ऐसा डिसाइड करके उन्होंने उन्हें जो है जूतों को साइड में रख दिया और दोबारा बैठ गए। He was feeling tired now. अब उन्हें जो है थकान महसूस हो रही थी। And the further he read the sleepier he became. और जितना आगे वो पढ़ रहे थे उतनी ही उन्हें नींद आने लगी। The print began to dance before his eyes so that he closed them. Just for a minute. वो जो वर्ड्स जो थे किताब के वो उनकी आंखों के आगे नाचने लगे, तो उन्होंने जो है अपनी आंखें बंद कर ली एक मिनट के लिए। In no time at all Papa Panav was fast asleep. बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा, पापा पनव तो गहरी नींद में चले गए।
And as he slept he dreamed. और जैसे ही वो सो गए उन्हें सपना आया। He dreamed that someone was in his room and he knew at once, as one does in dreams, who the person was. It was Jesus. तो उन्हें सोते हुए सपना आया, उसमें उन्होंने देखा कि उनके कमरे में कोई है और उन्हें तुरंत पता चल गया। जैसे कि अगर आप सपने में देखो तो आपको पता चल जाता है कि वो, वो व्यक्ति कौन है। उन्हें पता चल गया वो कौन था, वो तो जीसस थे। You have been wishing that you could see me. तुम यही चाहते थे कि तुम मुझे देख सको, पापा पनव। He said kindly. ऐसा जो है जीसस ने उनसे कहा बहुत ही दयालुता के साथ। Then look for me tomorrow. इसलिए अब जो है तुम कल मुझे जो है देखना, कल तुम मेरा इंतजार करना। It will be Christmas Day and I'll visit you. कल जो है क्रिसमस का दिन है और मैं तुमसे मिलने आऊंगा। But look carefully, पर ध्यान से देखना। For I shall not tell you who I am, क्योंकि मैं तुम्हें ये नहीं बताऊंगा कि मैं कौन हूँ। When at last Papa Panav awoke, the bells were ringing out and a thin light was filtering through the shutters. फिर एंड में जो है जब पापा पनव जो है वो जाग गए तो उन्होंने जो है सुना कि बेल्स जो है वो बज रही हैं, घंटियां बज रही थी और एक पतली सी लाइट जो है वो शटर्स के थ्रू अंदर आ रही थी। उन्होंने क्या कहा, ब्लेस माय सोल, भगवान मुझे शांति दें। ऐसा कह के उन्होंने कहा आज तो क्रिसमस का दिन है। He stood up and stretched himself, for he was rather stiff. तो वो जो है खड़े हुए और उन्होंने जो है अपने आप को स्ट्रेच किया क्योंकि वो पूरी रात जो है वो जमीन पे सो रहे थे, राइट। तो वो बहुत ही स्टिफ हो गई थी, उनकी बॉडी अकड़ गई थी, तो उन्होंने अपने आप को स्ट्रेच किया। Then his face filled with happiness as he remembered his dream. फिर उनका चेहरा जो है खुशी से भर गया क्योंकि उन्हें उनका सपना याद आ गया। This would be a very special Christmas after all, for Jesus was coming to visit him. ये क्रिसमस तो सबसे ज्यादा स्पेशल होने वाला था क्योंकि जीसस जो है उनको उनसे मिलने आ रहे थे। How would he look? वो कैसे दिखेंगे? Would he be a little baby? क्या वो एक छोटे बच्चे की तरह होंगे? As at that first Christmas, जैसे कि वो सबसे पहले क्रिसमस पे थे छोटे बेबी की तरह। Would he be a grown man? क्या वो एक बिल्कुल युवा इंसान होंगे, कारपेंटर होंगे या फिर महान राजा होंगे? वो कैसे दिखेंगे? He must watch carefully the whole day through so that he recognized him however he came. तो पापा पनव को जो है पूरा दिन ध्यान से देखना था ताकि वो जो है जीसस को पहचान सकें जब वो उनके पास आए, क्योंकि जीसस किसी भी रूप में आ सकते थे। Papa Panav put on special pot of coffee for his Christmas breakfast, took down the shutters and looked out of the window. पापा पनव ने जो है अपना जो कॉफी का जो स्पेशल वाला जो पॉट था वो जो है गैस पे चढ़ा दिया और उन्होंने जो है आ, अपना जो दरवाजा था दुकान का वो खोला और वो खिड़की से बाहर देखने लगे। The street was deserted. जो पूरा रास्ता था वो तो सुनसान पड़ा था। No one was stirring yet. कोई भी वहां पे नहीं चल रहा था। No one except the road sweeper. और कोई भी नहीं था, बस जो सड़क साफ करने वाला है बस वही था वहां पे। He looked as miserable the dirty as ever, and well he might, whoever wanted to work on Christmas Day. तो वो जो है वो बहुत ही दुखी लग रहा था और बहुत ही गंदा सा लग रहा था, क्योंकि सोचो वो तो क्रिसमस के दिन काम कर रहा था और कौन जो है वो क्रिसमस के दिन काम करना चाहेगा, तो वो बहुत ही दुखी सा लग रहा था। And in the raw cold and bitter freezing mist of such a morning. और वो सुबह तो कितनी ठंडी थी और कितनी कपकपाती हुई ठंड थी उस सुबह, और उसमें जो है वो बेचारा सुबह सुबह क्रिसमस के दिन आके जो है रोड साफ कर रहा था। Papa Panov opened the shop door. Papa Panov ने जो है अपनी दुकान खोली। Letting in a thin stream of cold air. और अंदर जैसी जो है उन्होंने अपनी दुकान का दरवाजा खोला, अंदर जो है ठंडी हवा आई। Come in, he shouted across the street cheerily. उन्होंने जो है जोर से चिल्ला के उसको बोला स्वीपर को कि अंदर आ जाओ। Come in and have some hot coffee to keep out the cold. तुम अंदर आ जाओ और थोड़ी सी गर्म कॉफी पी लो ताकि जो है तुम्हें ठंड ना लगे। The sweeper looked up, scarcely able to believe his ears. तो वो जो स्वीपर था उसने ऊपर देखा, उसे अपने कानों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। He was only too glad to put down his broom and come into the warm room. वो जो है अपनी झाड़ू नीचे रखकर और गर्म कमरे में आकर बहुत खुश हुआ। His old clothes steamed gently in the heat of the stove and he clasped both red hands round the comforting warm mug as he drank. तो उसके जो कपड़े थे वो धीरे धीरे जो है कमरे में आके जो है स्टोव की गर्मी से जो है धीरे धीरे गर्म होने लगे और उसने जो उसके दोनों हाथ जो लाल हो गए थे ठंड की वजह से, उससे जो है उसने मग को दोनों तरफ से अच्छे से पकड़ लिया और फिर वो जो है कॉफी पीने लगा। Papa Panov watched him with satisfaction. Papa Panov ने जो है उसे संतुष्टि से देखा। But every now and then his eyes strayed to the window. पर जो है बीच बीच में उनकी नजर जो है खिड़की पे चली जाती थी। It would never do to miss his special visitor. ये तो you know वो अपने जो उनका स्पेशल विजिटर जो जीसस आने वाले थे वो उन्हें मिस नहीं करना चाहते थे। Expecting someone, the sweeper asked at last. तो जब स्वीपर ने देखा कि वो बार बार खिड़की की तरफ देख रहे हैं तो उसने एंड में उनसे पूछ ही लिया कि आप किसी का वेट कर रहे हो। So Papa Panov told him about his dream. तो पापा पनव ने जो है उसे अपने सपने के बारे में बता दिया। Well, I hope he comes, the sweeper said. तो स्वीपर ने कहा कि मुझे उम्मीद है, मैं उम्मीद करूंगा कि वो जरूर आए आपसे मिलने। You have given me a bit of Christmas cheer I never expected to have.
आपने जो है मुझे क्रिसमस की थोड़ी सी खुशी दी है जिसकी मैं कभी उम्मीद भी नहीं कर रहा था। I would say you deserve to have your dream come true. मैं कहूँगा कि आपका सपना सच होना चाहिए, आप ये डिजर्व करते हो। And he actually smiled, और वो सच में जो है मुस्कुराया। When he had gone, Papa Panav put on cabbage soup for his dinner. जब वो चला गया तो पापा पनव ने जो है गैस के ऊपर गोभी का सूप बनाने के लिए रख दिया। Then went to the door again, scanning the street. फिर वो जो है दोबारा दरवाजे की तरफ चले गए और सड़क को देखने लगे। He saw no one. उन्होंने किसी को नहीं देखा वहाँ पे। But he was mistaken. Someone was coming. पर उन्हें जो है उन्हें गलती हो गई थी, उन्हें मिस्टेक हो गई थी, वहाँ कोई तो आ रहा था। The girl walked so slowly and quietly, hugging the walls of shops and houses, that it was a while before he noticed her. तो सड़क पे जो है एक लड़की चल रही थी और बहुत धीरे धीरे चुपचाप चल रही थी और बिल्कुल जो है दीवारों से जो है चिपक चिपक के चल रही थी कि पापा पनव को थोड़ा टाइम लग गया उसे देखने में। She looked very tired as she was carrying something. वो जो है बहुत थकी हुई लग रही थी और उसके हाथ में कुछ तो था। As she drew nearer, he could see that it was a baby. जैसे जैसे वो पास आई, पापा पनव को दिखाई दिया कि वो तो एक बेबी है। Wrapped in a thin shawl, वो जो है एक पतले से शॉल में लपटा हुआ था। There was such sadness in her face and in the pinched little face of the baby. उसके चेहरे पे जो है बहुत उदासी थी और बेबी जो है वो भी बहुत उदास था। That Papa Panav's heart went out to them, कि उन्हें देख के जो है पापा पनव का दिल जो है पिघल गया। Won't you come in, he called. उन्होंने जो है उसे बुला के कहा कि क्या तुम अंदर नहीं आओगी। Stepping outside to meet them, वो जो है अपने घर से जो है बाहर निकले और उनसे मिले। You both need a warm by the fire and a rest. तुम दोनों को जो है जरूरत है थोड़ी सी आग की, थोड़ी सी गर्मी की और थोड़े से आराम की। The young mother let him shepherd her indoors and to the comfort of the armchair. तो वो जो माँ थी बच्चे की वो जो है उनके पीछे पीछे जो है अंदर गई और उस बड़ी सी कुर्सी पे बैठ गई। She gave a big sigh of relief. वो जो है फिर उसने राहत की सांस ली। I will warm some milk for the baby, Papa Panav said. तो पापा पनव ने कहा कि मैं बच्चे के लिए थोड़ा सा दूध गर्म कर देता हूँ। I have had children of my own. I can feed her for you. मेरे अपने भी बच्चे थे, तो तुम चाहो तो इस बच्ची को मैं पिला दूँगा दूध, मैं गर्म करके ले आता हूँ। He took the milk from the stove and carefully fed the baby from a spoon. उन्होंने जो है उस स्टोव से जो है दूध को जो है निकाला और फिर धीरे धीरे जो है उन्होंने बच्चे को दूध जो है चम्मच से पिलाया। Warming her tiny feet by the stove at the same time. और जो बच्चे के छोटे छोटे जो पैर थे उसे जो है उन्होंने स्टोव की आग से जो है धीरे धीरे हाथ से उन्होंने उसकी सेकाई भी करी कि थोड़ा गर्म भी कर दो। She needs shoes, the cobbler said. फिर जो पापा पनव थे उन्होंने कहा कि इसे तो जूतों की जरूरत है।
But the girl replied, I can't afford shoes. I have got no husband to bring home money. तो उस लड़की ने जवाब दिया कि मैं जूते तो अफोर्ड नहीं कर पाऊंगी, मैं नहीं दिला सकती इसे जूते क्योंकि मेरे पास कोई पति नहीं है जो घर में पैसे ला सके। I am on my way to the next village to get work. मैं दूसरे गांव जा रही हूँ ताकि मुझे वहां पे कुछ काम मिल जाए। A sudden thought flashed through Papa Panov's mind. एक विचार जो है अचानक से पापा पनव के दिमाग में आया। He remembered the little shoes he had looked at last night. उन्हें वो छोटे से जूते याद आए जो उन्होंने कल रात देखे थे। But he had been keeping those for Jesus. पर वो जूते तो वो जीसस के लिए रख रहे थे। He looked again at the cold little feet and made up his mind. उन्होंने फिर दोबारा वो छोटे जो है उस बच्ची के पैर को देखा और उन्होंने अपना दिमाग बना, उन्होंने अपना दिल बना लिया कि अब उन्हें क्या करना है। Try these on her, he said, handing the baby and the shoes to the mother. उन्होंने जो है वो बेबी उसकी माँ को दिया और वो जूते निकाल के जो है वो उसको दिए और बोला कि ये बच्ची के पैर पे ट्राई करके देखो। The beautiful little shoes were a perfect gift. वो जो सुंदर से छोटे जूते थे वो तो परफेक्ट फिट आए, उस पे फिट हो गए बच्ची के पैर पे। The girl smiled happily and the baby gurgled with pleasure. तो वो लड़की जो है खुशी से मुस्कुराई और बच्चा भी जो है खुशी से किलकारियां मारने लगा। You have been so kind to us, the girl said. तो उस लड़की ने कहा आप तो हमारे लिए बहुत दयालु हुए हैं। When she got up with her baby to go, जब वो खड़ी हुई चलने लगी अपने बेबी के साथ तो उसने जो है पापा पनव से कहा कि आप बहुत ही दयालु हैं। May all your Christmas wishes come true. मैं ऐसी प्रार्थना करूंगी कि आपकी जितनी भी क्रिसमस की इच्छाएं हैं सब पूरी हों। But Papa Panav was beginning to wonder if his very special Christmas wish would come true. पर पापा पनव को तो जो है वो सोचने लगे थे, उन्हें जो है उनके दिमाग में समझ नहीं आ रहा था कि उनका जो स्पेशल क्रिसमस की जो विश है क्या वो सच में सच होगी या नहीं। और वो क्या थी विश? कि वो जीसस से मिल पाए। Perhaps he had missed his visitor. उन्हें लग रहा था कि हो सकता है उन्होंने जो है जीसस को मिस कर दिया हो। He looked, फिर उन्होंने देखा। He looked anxiously up and down the street. तो उन्होंने जो है रास्ते की तरफ देखा उत्सुकता से। There were plenty of people about, but they were all faces that he recognized. वहां पे बहुत सारे चेहरे थे, पर वो सब तो वही चेहरे थे जिन्हें वो जानते थे। They were neighbors going to call on their families. ये सब जो है ये तो उनके पड़ोसी थे जो अपने परिवार के साथ थे। They nodded and smiled and wished him happy Christmas. उन सब ने जो है मुस्कुरा के पापा पनव को हैप्पी क्रिसमस बोला। और beggars and Papa Panav hurried Indoors to fetch them hot soup and a generous hunk of bread, hurrying out again in case he missed the important stranger. और वहां पे जो है कुछ भिखारी भी थे, और तो पापा पनव जो है जल्दी से अंदर गए ताकि जो है वो गरम सूप जो वो बना रहे थे वो उन भिखारियों के लिए ले आए और ब्रेड भी लेके आए, और वो जल्दी जल्दी बाहर आए क्योंकि वो ये नहीं चाहते थे कि जो उनके जो विजिटर हैं उन्हें वो मिस कर दें। All too soon the winter dusk fell. तो जो है जल्दी जो है वो जो दिन था वो ढल गया और शाम आ गई। When Papa Panov next went to the door and strained his eyes, he could no longer make out the passerbys. तो जब पापा पनव दोबारा दरवाजे की तरफ गए तो उन्होंने अपनी आंखों से जोर लगा के देखा, पर वो नहीं देख पा रहे थे कि क्यों कौन है वहां रास्ते में, क्योंकि अंधेरा हो गया था। Most were home and indoors by now anyway. ज्यादातर लोग तो अब घर के अंदर ही चले गए थे क्योंकि शाम हो गई थी, राइट, और अंधेरा था और सर्दी का दिन था। He walked slowly back into his room at last, put up the shutters and sat down wearily in his armchair. वो जो है धीरे धीरे अपने कमरे में वापस आ गए और उन्होंने जो है दरवाजे बंद कर दिए और वो जो है अपनी चेयर के ऊपर बैठ गए। So it had been just a dream after all. तो मतलब ये तो एक सपना ही था आखिरकार। Jesus had not come. Jesus जो है सच में नहीं आए थे। Then all at once he knew that he was no longer alone in the room. फिर अचानक से उन्हें पता चल गया कि वो कमरे में अकेले नहीं थे। उन्हें मतलब ऐसा लगा कि कमरे में कोई और तो है। This was not a dream for he was wide awake. ये कोई सपना नहीं था क्योंकि वो तो पूरा जाग रहे थे। At first he seemed to see before his eyes the long stream of people who had come to him that day. तो सबसे पहले तो उन्होंने क्या देखा, उनकी आंखों के सामने वो सारे लोग आए जो उस दिन उनसे मिलने आए थे। He saw again the old road sweeper, the young mother and her baby, and the beggars he had fed. उन्होंने वो सब लोग देखे, जैसे कि वो जो सुबह सुबह स्वीपर था जो सड़क साफ कर रहा था, वो जो लड़की थी जो अपने बच्चे के साथ आई थी, और जो भिखारी थे जिन्हें उन्होंने खाना दिया था। As they passed, each whispered, Didn't you see me, Papa Panov? जैसे जैसे वो उनके पास से गुजर रहे थे वो सब उनसे कह रहे थे, क्या तुमने मुझे नहीं देखा पापा पनव? Who are you? He called out, bewildered. तो उन्होंने जो है हैरानी से जो है चिल्लाते हुए कहा, तुम कौन हो? Then another voice answered him. It was the voice from his dream, the voice of Jesus. फिर एक दूसरी आवाज ने जो है उन्हें जवाब दिया। ये आवाज किसकी थी? ये जीसस की थी। I was hungry and you fed me, he said. उन्होंने कहा कि मैं तो भूखा था और तुमने मुझे खाना दिया। I was naked and you clothed me. मैं जो हूँ मेरे पास कपड़े नहीं थे और तुमने मुझे कपड़े दिए। I was cold and you warmed me. मैं मुझे ठंड लग रही थी और तुमने जो है मुझे गर्म किया, तुमने जो है मुझे आग के पास बैठने दिया। I came to you today in everyone for those you helped and welcomed. मैं उन सब लोगों के रूप में आज तुम्हारे पास आया था जिनकी तुमने मदद की और जिनका तुमने स्वागत किया। Then all was quiet and still. फिर अचानक से जो है सब शांत हो गया। Only the sound of the big clock ticking could be heard. सिर्फ जो उनके कमरे में बड़ी सी घड़ी थी उसके टिक टिक की आवाज सुनाई दी। A great peace and happiness seemed to fill the room, overflowing Papa Panov's heart until he wanted to burst out singing and laughing and dancing with joy. उनके दिल में जो है बहुत सारी शांति और बहुत खुशी से उनका दिल एकदम से भर गया। पापा पनव जो है उनका दिल जो है वो एकदम से जो है ऐसा करने लगा कि वो सोचने लगे कि मैं जोर जोर से गाऊं और नाचूं, उन्हें इतना अच्छा लगने लगा। So he did come after all was all that he said. और उन्होंने एंड में सिर्फ इतना ही कहा कि वो आए, इसका मतलब मतलब एंड में जीसस आए तो सही मुझसे मिलने। तो ये स्टोरी किसने लिखी है? लियो टॉल्स्टॉय ने। Thank you for watching. If you like the video, please like, share and subscribe the channel. Thank you.